नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel simple Ayurveda में। दोस्तों मेरा नाम है पृथ्वीराज वर्मा। तो दोस्तों कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं आप सब ठीक होंगे। दोस्तों आप लगातार हमारे वीडियोस को अच्छे से देख रहे हैं और बहुत हमें प्यार भी दे रहे हैं वीडियो पे। बहुत से लोगों ने अपना बिजनेस स्टार्ट कर लिया है। आपको पता ही है साबुन बनाने की किटें हमारे पास उपलब्ध है। अभी माल है वो फुल स्टॉक हमारे पास आया हुआ है। आप कहीं से भी ऑर्डर कर सकते हैं किट। हमारा जो किट का डिलीवरी का टाइम है वो सेवन डे के अंदर ऑल इंडिया ओवर पहुंच जाता है। उससे कम टाइम में ही पहुंच जाता है, लेकिन सात दिन के अंदर हम इंडिया के कहीं भी डिलीवरी करवा सकते हैं। किट का प्राइस एक हज़ार रुपये, पंद्रह सौ रुपये और पच्चीस सौ रुपये है। वो मैं आपको पीडीएफ भेज देता हूँ। व्हाट्सअप नंबर मेरा डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप उस पर मैसेज डालिए हेलो का, और मैं आपको वहाँ पर पीडीएफ है वो सेंड कर दूँगा। और इसके अलावा अगर आपको soap base, soap mould, fragrance, colours कुछ भी चाहिए तो आप हमसे मंगवा सकते हैं। दोस्तों क्या है कि जब हम साबुन बनाते हैं तो एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम आ रही है उसके अंदर कि साबुन जमने के बाद उसके ऊपर झाग आ जाता है। जैसा कि मैं आपको दिखाना चाहूँगा, इस प्रकार से लोगों के कमेंट आते हैं कि सर इस प्रकार के ऊपर फोमिंग आ जाती है साबुन के ऊपर, ऊपर की शाइनिंग है वो बिगड़ जाती है, बाकी जो नीचे की शाइनिंग है वो बहुत अच्छी आती है, लेकिन ऊपर की शाइनिंग ये फोमिंग आने की वजह से थोड़ी टफ और बिगड़ जाती है, रफ हो जाती है। तो इसकी वजह से थोड़ा सा मार्केट में इश्यू आता है कि ये ऊपर झाग नहीं होना चाहिए। तो इसका एक तो सोल्यूशन है कि आप रबरिंग एल्कोहल का इसके ऊपर स्प्रे कर सकते हैं, उससे ये झाग ख़त्म हो जाएंगे। अगर आपको वो नहीं मिल रहा है तो मैं आपको एक सिंपल सा तरीका बताता हूँ। आपको, आपको इससे आप इस झाग को काट भी सकते हैं ऊपर से। बहुत ही सिंपल तरीका है, बहुत ही एक सेकंड के अंदर ये झाग हट जाएंगे। मैं आपको आगे पूरा वीडियो में प्रोसेस दिखाऊंगा कि किस प्रकार से आप इसको काट सकते हैं। मात्र दो सौ पचास रुपये का जुगाड़ बनाना है आपको, घर पे ही बनाना है। वायर आती है इसकी, स्टेनलेस स्टील की वायर आती है। अगर आपको नहीं मिलती है तो हम भेज देंगे, आप हमें कमेंट कर सकते हैं या हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं। तो किस प्रकार से काटना है वो मैं आगे आपको वीडियो में दिखाऊंगा। तो यहाँ पर जो कटी हुई साबुन है वो मैं आपको दिखा देता हूँ कि देखिए इस प्रकार से फोमिंग होती है। तो कटने के बाद ये फोमिंग हट जाएगी और साबुन है वो अल्ट्रा ट्रांसपेरेंट हो जाएगा, बिल्कुल ही इसके ऊपर जो आपको फोमिंग है वो नहीं दिखेगी और बहुत ही क्लियर आपको ये दिखेगा, बहुत अच्छी शाइनिंग आएगी इसकी जब आप इसकी पैकेजिंग कर देंगे। ये देखिए इस प्रकार से आप इसको पूरा झाग हटा सकते हैं। बस एक सेकंड लगेगा एक साबुन को काटने में। तो पहले मैं आपको दिखा देता हूँ सेटअप किस प्रकार से बनाना है आपको, मात्र दो सौ पचास रुपये लगाकर, और उसके बाद मैं आगे का प्रोसेस भी आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों ये मैंने यहाँ पे जुगाड़ बनाया है, ये मैंने एक लकड़ी का टुकड़ा लिया है। सबसे पहले मैंने एक बड़ा लकड़ी का टुकड़ा लिया है, फिर मैंने एक छोटी लकड़ी का टुकड़ा लिया है। हालांकि ये मुझे मेरे घर पे ही मिल गए थे, मुझे कहीं भागना नहीं पड़ा। ये मैंने एक ब्रिक्स ली है और इसके नीचे का मैं सिस्टम आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे मैंने एक लकड़ी का टुकड़ा और लिया है जिसके ऊपर मैंने वायर को लपेटा है ताकि ये यहाँ से खींचा रहे। इसको वायर को लपेट के टेप की सहायता से इसको फिक्स कर दिया है। ये आप वायर देख सकते हैं, मैं दिखाने की कोशिश करूँगा। ये देखिए, ये वायर इस लकड़ी में लगी हुई है, स्टेनलेस स्टील की वायर है, टूटती नहीं है। ये बहुत ही पतली वायर होती है, जो अपना हेयर होता है, बाल होता है, उसकी उसके जितना पतला होता है। फिर मैंने एक ब्रिक्स ली है, उसको इसके ऊपर रख दिया ताकि ये छोटा वाला लकड़ी का टुकड़ा है वो हिले ना। और फिर ये वायर है, इसकी सहायता से हम आगे साबुन काटेंगे। वो आप आगे वीडियो में देखेंगे किस प्रकार से आपको साबुन काटना है। तो इसके ऊपर अगर आप सीधा साबुन रख के काटेंगे तो ये लकड़ी का टुकड़ा आपको अड़ेगा। तो इसके लिए आपको क्या करना है, आपको एक साबुन लेकर यहाँ पर रख लेनी है। आपकी एक साबुन नीचे रख लेनी है सपोर्ट के लिए और बाकी की साबुन आप जो काटनी है वो ऊपर रखते जाएंगे और वायर की सहायता से काटते जाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आगे का वीडियो।
तो दोस्तों यहाँ पर मैंने एक साबुन पहले नीचे रख लिया है और अब इसके बाद में हम इसको काटेंगे। तो ये आप देख सकते हैं साबुन के ऊपर कितनी फोमिंग है और कितना ख़राब लग रहा है ऊपर से। और ये काटने के बाद आप देखना इसके ऊपर कितनी अच्छी शाइनिंग आने वाली है। तो अभी हम ये जो वायर है, स्टेनलेस स्टील का वायर है, ये काफ़ी बड़ा आता है, तकरीबन पचास मीटर के आसपास ये वायर आता है और बहुत ही पतला वायर होता है ये और टूटता भी नहीं है ये। तो इसको सावधानी से आपको काटना चाहिए क्योंकि इससे हाथ भी कट सकता है। तो ये देखिए इस प्रकार से हम इसको साबुन के ऊपर लगाएंगे। आप एक बार दो चार साबुन काट लेंगे, उसके बाद में बहुत ही आसान लगेगा आपको काटना। ये देखिए इस प्रकार से बहुत ही आसानी से ये कट जाएगा साबुन। अब देखिए ये वायर है वो आर पार हो गया है और ये देखो कितना अच्छा शाइनिंग आया है। आप किसी और चीज़ से काटोगे तो उसका जो है इसके ऊपर लाइनिंग बनी रहेगी। तो ये देखिए इस वायर की सहायता से बिल्कुल भी ये हमारे जो फोमिंग है वो अलग हो गई है और जो ये फोमिंग है एक्स्ट्रा हमारी बची हुई है, ये वेस्टेज नहीं जाएगी। जब भी आप अगली बार दूसरा साबुन बनाओ तो उसके अंदर ये डाल सकते हो, ये दोबारा मेल्ट हो जाता है। तो इस प्रकार से आप इसको दोबारा भी यूज़ में ले सकते हैं और इसका कोई भी वेस्टेज है वो आपका नहीं जाएगा। तो ये देखिए इसके ऊपर कितना फोमिंग आया हुआ है, कितना झाग बना हुआ है। तो इस प्रकार से हम अगर ये साबुन बेचने निकलेंगे मार्केट में तो दुकानदार है वो लेने से मना कर देगा या कस्टमर भी हमसे नहीं लेगा, क्योंकि ये एक प्रकार का बहुत ही ख़राब साबुन लग रहा है। तो ये कटने के बाद इसकी जो शाइनिंग आने वाली है वो बहुत ही शानदार आने वाली है। तो इस प्रकार से लगाएंगे हम फिर से इस वायर को और इस तरह से हम इसको काट लेंगे। ये कटने के बाद आपका साबुन ऐसा लगेगा जैसे मशीन से बना हुआ साबुन है और बहुत ही ब्रांडेड लगेगा ये।
बहुत ही आसानी से कट जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर ये वायर आपको मार्केट में नहीं मिलता है तो हम आपको भेज देंगे, आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में नंबर दिया गया है। ये देखिए बिल्कुल ट्रांसपेरेंट आर पार इसके दिखने लग गया है कटने के बाद साबुन। ये साबुन थोड़े से आपको मेले मेले दिखाई दे रहे हैं क्योंकि ये खुले पड़े थे कई दिनों से, तो इसलिए थोड़ी सी इनकी शाइनिंग कम हो गई थी, धूप के अंदर रखे हुए थे। तो अभी आप देख सकते हैं फिर भी इसकी जो ट्रांसपेरेंसी है वो कितनी अच्छी आ रही है साबुन की, और कटने के बाद है वो लाजवाब साबुन हमें दिख रहा है। अब देखो इसके ऊपर कितनी फोमिंग है, बहुत ज़्यादा फोमिंग आई हुई है। और इसको भी हम उसी तरीका तरीके से काटेंगे, उसी प्रकार से काटेंगे। ये हमने वायर यहाँ पे सेट कर दिया है। बहुत ही आसान तरीका है काटने का। ये देखिए इस प्रकार से ये वायर इसके आर पार हो गया है, पूरा अंदर से निकल गया है। अब इसको अलग कर लीजिए। ये देखिए कितनी अच्छी शाइनिंग आ रही है हमारी साबुन की। तो अब ये अगर आप पॉली के अंदर पैक करके बेचेंगे तो बहुत ही आसानी होगी आपको बेचने में, बहुत अच्छी ट्रांसपेरेंसी आएगी इसकी। ये बहुत ही अच्छा सस्ता जुगाड़ है फोमिंग हटाने के लिए और शाइनिंग लाने के लिए। आप साबुन को दोनों तरफ से भी काट सकते हैं, और अगर आप चकोर साबुन बना रहे हैं तो उसको भी आप है वो बड़े साइज़ के अंदर बना के फिर इससे इस प्रकार से आप उसको कट करेंगे तो बहुत ही उसकी तो बहुत अच्छी शाइनिंग आने वाली है, क्योंकि वो चारों तरफ से कट जाता है फिर। ये देखिए अगर आप मार्केट से कटर लेने जाओगे तो तीन हज़ार, चार हज़ार, पाँच हज़ार रुपये ऐसे आता है। तो ये आपको दो सौ पचास रुपये में काम चल जाएगा। बहुत ही सस्ता सा जुगाड़ है, बस कुछ नहीं, दो लकड़ी के टुकड़े और एक वायर चाहिए। अगर आपके पास लकड़ी के टुकड़े नहीं है तो आप नीचे कुछ और चीज़ भी रख सकते हैं इसके। ये देखिए ये भी हम काटेंगे हमारा साबुन, और इसको काटने के बाद आप शाइनिंग इसकी देख ही रहे हैं कि कितनी अच्छी शाइनिंग आ रही है। दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना भी मत भूलिएगा। और अगर आपको किट लेनी है तो आप हमें व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज डाल सकते हैं। व्हाट्सअप नंबर हमारा डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही।